तो हमने देखा कि फुल वेव रेक्टिफायर जो था उससे हमें आउटपुट क्या मिल रहा था, पल्सेटिंग डीसी मिल रही थी, ठीक है। HALF WAVE में HALF WAVE के लिए मिलता था, बट FULL WAVE में हमें फुल के लिए मिलती है। इसके अलावा भी इसे हम बोलते हैं FULL WAVE RECTIFIER या सेंटर टेप। यहाँ सेंटर से हमने टेपिंग की हुई है, टेपिंग वाला ऐड किया हुआ है, इसलिए हम बोलते हैं सेंटर टेप। इसके अलावा एक और रेक्टिफायर होता है जिसे हम बोलते हैं ब्रिज रेक्टिफायर, जिसमें ब्रिज के फॉर्म में चार डायोड लगे होते हैं। तो उसमें भी यही होता है, एक बार डी वन और डी फोर और एक बार डी टू और डी थ्री पॉजिटिव और नेगेटिव यानी फॉरवर्ड रिवर्स बायसिंग में होते हैं। बट अब अगर अगला टास्क देखें तो हम देख सकते हैं कि अगर हमें पल्सेटिंग डीसी को कांस्टेंट डीसी में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करें। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा FULL WAVE RECTIFIER था इतना, इस सर्किट को हम बोल रहे हैं FULL WAVE RECTIFIER। इस सर्किट में अगर हम पैरेलल में आरसी या एलसी सर्किट लगा दें तो हम इसको पल्सेटिंग को कांस्टेंट डीसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। सी कैपेसिटर आप पढ़ चुके हैं, आर रजिस्टर आप पढ़ चुके हैं, एल क्या होता है इंडक्टर आप पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस सर्किट के कारण जो आपका आउटपुट वेवफॉर्म होता है वो क्या हो जाता है, आपका सीधा हो जाता है, दैट इज कांस्टेंट डीसी आपको लगभग मिल जाती है, ठीक है। इस सर्किट को हम बोलते हैं फिल्टर सर्किट। अब देखते हैं हम जो हमने आपको बताया था फॉर्म फैक्टर, रिपल फैक्टर क्या होता है। तो फॉर्म फैक्टर होता है ratio of I R M S to I D C. R M S का मतलब होता है root mean square. R M S क्या है, इसकी क्या ज़रूरत है, ये हम पूरा इसका डिटेलिंग हम ए सी में देखेंगे। रिपल फैक्टर क्या होता है, ratio of I A C upon I D C, या इसका फॉर्म फैक्टर से कनेक्शन क्या है, under root F square minus one. Efficiency हम बता ही चुके हैं आपको, output power upon input power. एक बार फिर से इन दोनों को कंपेयर कर लेते हैं। अगर हम HALF WAVE RECTIFIER की बात करते हैं तो HALF WAVE RECTIFIER के लिए एफ की वैल्यू होती है पाई अपॉन टू, तो FULL WAVE के लिए होती है pi upon two root two. HALF WAVE के लिए रिपल फैक्टर होता है वन पॉइंट टू वन, तो FULL WAVE के लिए होता है zero point four eight. Efficiency HALF WAVE की forty point six percent, efficiency FULL WAVE की eighty one point two percent. Ripple frequency for HALF WAVE equal to input frequency, so ripple frequency of FULL WAVE equal to twice of input frequency. और can we say कि ripple frequency of FULL WAVE RECTIFIER equal to twice of ripple frequency of HALF WAVE RECTIFIER. Okay, अब हम देखेंगे कुछ स्पेशल टाइप्स के डायोड, वो हम देखेंगे अगले वीडियोस में। अब आपको टास्क है, आपको कुछ ना कुछ सर्किट बनाकर देखने हैं, जैसे कि FULL WAVE RECTIFIER, HALF WAVE RECTIFIER या डायोड की आइडेंटिफिकेशन। ये हम अब देखेंगे, प्रैक्टिकल्स भी और एक्टिविटी भी और प्रोजेक्ट भी। मतलब इस चैप्टर का करने का मोटिव ही यही था कि अब इस चैप्टर में हमारे पास एक्टिविटी, प्रैक्टिकल प्लस प्रोजेक्ट तीनों चीज़ें कंसिस्ट हो जाती हैं।